भारती मुद्रा के वारे में पैसों की जरूरत सब को है लेकिन पैसों की जानकारी की सब को जरूरत नहीं है पैसों की तो जरुवत है लेकिन पैसों की जानकारी की सब को जरुवत नहीं है पैसों का अपयोग सब करते है लेकिन उसकी जानकारी आप मेंसे कुछ-कुछ लोग रखते हैं हमारे देश में नोट को तयार करने के लिए कागज तयार करने के लिए कपास, टेक्स्टाइल, फ बाईवर और गुल मेहंदी। सभी भारती नोट जतने भी भारती नोट हैं एक और उसके उपर 15 भासाओं में उसके उपर नोट के बारे में लिखाएं। दूसरी तरफ सिर्फ हिंदी और अंग्रेजी में ये किसी भी मुद्रा के पास इतनी भासा लिखने का सोबाग नहीं मिला कभी भी आप देखना भारती नोट के एक तरफ पंद्रे भासा हैं उसी में जुड़ी हुई है दूसरी तरफ हिंदी और अंग्रेजी एक रुपाई से लेकर के उपर के नोट है भारती रिजर बैंक वह चापती है रिजर बैंक आफ इंडिया उसमें छपता है नोट लेकर एक की नोट ऐसी है जिसमें ना तो गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं उसको चापने वाली भारत सरकार है एक ही नोट को छोड़ करके सब के उपर गवर्नर का अस्ताक्षर है एक ही नोट के उपर नहीं है बटुगा में हो तो देख लो अभी हमारे देश में 1954 से लेके 1978 तक 5000 और 10,000 की नोट चलती थी शादे ना पता हो तो सुन लो हमारे भारत में 1954 से लेकर के 1978 तक 5000 और 10,000 की नोट चलती थी बाद में ये नोट बंद हो गए भारत मुद्रा प्रचलन में 600 वर्स पहले इसकी शुरुआत ये भारत का जो कागज का नोट है ये 600 साल से पहले नहीं था 600 वर्स पहले इस नोट की शुरुआत सेर साहा सूरी राना के द्वारा इसको सुरु किया गया भारती मुद्रा की शुरुआत 600 साल पहले सेर साहा सूरी के द्वारा इस मुद्रा को तयार किया गया आठ नवंबर 2016 में भारत में से 500 और 1000 के नोट रात को बारे वजे वंद कर दिये गए थे अब उनकी जगे पर भारत में सबसे बड़ी नोट 2000 रुपई की और 500 की ही प्रात्व होती है यह प्रचलन में नोट चलते हैं